ओम स्री अनिशा आये नमा नमस्कार दोस्तों दोस्तों एस्टो एंड यू चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आपका दोस्त राजेश जूसी दोस्तों आज हम बात करेंगे कि यह दि चंद्रमा के कमे के कारण हमारे जीवन में परिशानी आ रही है या हमें मानसिक चिंताएं हो रही है या हमारा मन किसी कारी में नहीं लग रहा है या हमें करज हो गया है या हमारा कारी में नहीं हो पा रहा है या हमारे कारी में बिलंब हो रही है तो हमें क्या उपाय करने चाहिए तो दोस्तो इन सब जानकारी को जानने है तू मैं आपसे निवेदन करूँगा कि आप इस वीडियो के अंतर तक अवश्य बने रहें तथा इसे अपने दोस्तों के साथ भी अवश्य ही सेयर करें जिससे वे लोग भी इसका फायदा उठा सेके दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि चंद्रमा की कमी का पता हम कैसे लगाएंगे तो दोस्तों कुछ ये देनिक क्रियाएं होती हैं जो मनुष्य के जीवन में होती हैं उनसे भी हम यह जान लेते हैं कि मनुष्य के जीवन में किस ग्रह की कमी के कारण यह सब हो रहा है दोस्तो यदि ब्यक्ति की कुंडली में चंदमा कमजोर है तो यह सब लक्षन ब्यक्ति के जीवन काल में दिखाई देते हैं दोस्तो सबसे पहली बात कि ब्यक्ति हमेशा हवा में उड़ता रहता है अर्थात वो हमेशा ही कन्फूजन में रहता है या यूँ कहें कि वो एकाग्र नहीं रहता है और वो यह नहीं समझ पाता है कि अच्छा है या ये दूसरा काम अच्छा है हमेशा ही वो कन्फूजन में रहता है ये विक्ति जिसे देखते हैं उसके जैसा ही करना चाहते हैं जैसे किसी विक्ति को देखा कि वह पर्चून की दुकान चला रहा है तो ये सोचते हैं कि पर्चून की दुकान में काफी मुनाफ़ा है उन्हें भी पर्चून की ही दुकान चलानी चाहिए ये दिये किस करना चाहिए अर्थभा ये दो चार दिन जिस तरीके के वैक्ति के सान्त नहीं उसी के जैसा कार्य करने की सोचने लग जाते हैं किसी 유 spicy muchísफरोंट से मिल जाए दो चार दिन उसके सांत रहने लगा है दो चार दिन इस हैं चाहिए टाइल वाइल लगा के उस सीरन को ढख दें इनके नलके हमेशा टपकते रहते हैं तीसरी पहचान यह होती है कि इनकी माता का स्वास्त खराब रहता है इस प्रकार के जातक जो होते हो पैसा खर्च करते हैं बिना कुछ सोचे समझे बिना किसी बात को ध्यान में र लेते हैं यहां तक कि जाईजैद भी गिर्वी रख लेते हैं यह खुद कोई भी आप करने करके बंद भी कर देंगे तरहा उसका इल्हामे किसी दूसरे पर ही लगाते हैंlarda कारण मेरा यह नहीं हो पाया है तो इस प्रकार यह किसी बेक्तिकिक कुण्डली में चंद्रमा कमजोर होता है तो इस पर गार आप खुद ही जान सकते हैं जो आप आपकी देनिक क्रियाएं हो रही हैं उसके अंसार आप ये जान सकते हैं कि ये सब चंद्रमा की कमी की कारण हो रहा है तो दोस्तों अब देखते हैं आगे ये चंद्रमा ही कुंडली में बिग कार हो जाता है लगर कुछ आसान उपाय हैं दोस्तों जिनको करने से आप वश्य ही इस कष्ट से मुक्त हो पाएंगे और आपका चंदमा भी अपनी उचित इस्तिती में आ जाएगा ये उपाय आपको वश्य ही करने चाहिए सबसे पहला उपाय इन में यह आता है दोस्तों कि आपको ओम सब्द का उच्चारण करना चाहिए कम से कम पांच मेंट तक सांस को लंबी रोक कर ओ इस प्रकार से आपको कम से कम पांच मेंट तक रोज करना चाहिए तो गायतरी मंत्र का यह था संभव आपको जब करना चाहिए इसलान के पश्चाद आपको गायतरी मंत्र का जब अवश्य ही करना चाहिए जितना हो से के उतना करना चाहिए आप पूजा के पश्चाद भी जब भी आप ओफिस के लिए तियार हो रहे हूं तिल ओफिस जाने तक आप ये था संबब जबते रहें तथा तीसरा ये उपाय है कि आप बृध्धास्रम में जाकर बृध्ध माताओं को दान करें विद्वाओं को कुछ दान करें तथा उनका आशिरवाद आपको लेना चाहिए चोथा ये है कि आप सनी मंदिर में हमेशा दूद का दान करते रहें इससे आपको चंद्रमाजन्य परिशानियों से जल्द ही छुटकारा मिलेगा किसी भी काम को बीना सोचे समझे आपको नहीं करना चाहिए सनी से संबंदित भी हो साय आपको नहीं करने चाहिए जैसे लोवे का कोईले का जो भी सनी से संबंदित है कंस्ट्रक्शन का कोई काम है ये सब काम आपको नहीं करने चाहिए अगर हो सके तो घर की मेलाओं को पूर्णी मागा ब्रत करना चाहिए घर के घर में चांदी और चावल जितना अधिक से अधिक आप रख सकते हैं आप रखना चाहिए यह सब करने से आपको अवश्य ही चंद्रमा जन्य परिशानियों से छुटकारा मिलेगा तथा आपका चंद्रमा मजबूत होगा आपके ग्रहस्तिती सही होगी आप जो कर्ज आपको हो रखा वो भी दीरे-दीरे समाप्त होने लगेगा तथा आपके जीवन में जो भी कर्ष्ट हैं वो सब समाप्त होने लगेंगे दीरे-दीरे आपके अंदर एक सूजबूज आ जाएगी जैसे आपको पहले सूजबूज करने लग जाएंगे जल्द बाजी में आप नहीं करेंगे तो दोस्तो इतना ही था इस वीडियो में आगे हमारी आगामी वीडियो की नोटिफिकेशन जल से जल पाने है तूँ आप हमारी चैनल को अवश्य सस्क्राइब कर लें हमारी चैनल में इस तरीके की हमेशा एक वीड करें लाइक करें अगर आपको कोई अन्य जानकारी चाहिए तो अवश्य ही आप कमेंट बॉक्स में हमें पूछ सकते हैं अवश्य ही आपको आपकी जानकारी का जबाब मिल जाएगा धन्यवाद